जब भी हमें हल्की फुल्की भूख लगी हो या शाम की चाय का टाइम हो तो कुछ टेस्टी सा क्रिस्पी सा स्नैक्स खाने का मन करता है, तो आप उस टाइम ये ब्रेड से बना हुआ टेस्टी और एकदम क्रिस्पी स्नैक्स बनाकर खा सकते हैं। बनाना इतना आसान है कि हर कोई बड़ी आसानी से बना सकता है और बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो आप भी इसे घर पर ज़रूर ट्राई करें। अगर रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक शेयर भी ज़रूर करें।
तो चलिए दोस्तों, आज की रेसिपी को हम शुरू करते हैं।
इन स्नैक्स को बनाने के लिए सबसे पहले हम एक मिक्सिंग बाउल में डालेंगे उबले हुए आलू, साथ में डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज। अगर आप प्याज खाना पसंद नहीं करते तो प्याज को स्किप कर सकते हैं। एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च, थोड़े से हम बारीक कटे हुए हरे धनिया के पत्ते डाल देंगे। मसालों में डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच चाट मसाला, आधा चम्मच ही डाल देंगे गरम मसाला। टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें हम डालेंगे नमक। अब सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिलाएंगे। आलूओं को इस तरह से हम मैश करते रहेंगे और सारी चीज़ों को मिला लेंगे। तो ये देखिए, सारी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिला लिया है। ये हमारा मिक्सचर तैयार हो चुका है। तो अब हम थोड़ा सा मिक्सचर लेंगे और इस तरह से गोल गोल करते हुए इसकी हम पोटैटो बॉल्स तैयार कर लेंगे। ये देखिए, एक पोटैटो बॉल मैंने तैयार कर ली है। इसी तरह बचे हुए मिक्सचर से हम सारी ये बॉल्स तैयार कर कर बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, सारी पोटैटो बॉल्स मैंने तैयार कर ली है। इनको एक बार हम साइड में रख देते हैं। अब हम एक बाउल लेंगे और इसमें हम डालेंगे 4 छोटे चम्मच मैदा, थोड़ा सा हम डाल देंगे नमक और थोड़ा सा डालेंगे हम काली मिर्च पाउडर। अब थोड़ा सा पानी डालकर इसका हम बैटर तैयार कर लेंगे। पहले हम पानी थोड़ा सा डालेंगे और इसको मिक्स करेंगे और फिर थोड़ा सा और पानी डालकर इसका हम पतला बैटर तैयार कर लेंगे। बैटर हमें यहाँ पर लम्स फ्री तैयार करना है। तो ये देखिए, इस तरह से हमें ये बैटर तैयार करना है। इसमें लम्स बिल्कुल नहीं होने चाहिए और बैटर की कंसिस्टेंसी इस तरह की होनी चाहिए। तो अब मैंने यहाँ पर ली है वाइट ब्रेड। तो सबसे पहले इनके हम किनारे काट लेंगे। तो कोई भी शार्प नाइफ ले लें और इनसे इस तरह से ब्रेड के किनारे हटा दें। तो ये देखिए, मैंने ये ब्रेड के किनारे काट लिए हैं। तो ये ब्रेड के किनारे हैं जो, इनको आप फेंके नहीं, आप इनसे ब्रेड क्रम्स बना सकते हैं। अब हम एक ब्रेड लेंगे और इसको हम पानी में डीप करेंगे और तुरंत इसका पानी हम हाथों से निचोड़कर निकाल देंगे। पानी निकालते वक्त थोड़ी सी सावधानी बरतें कि ताकि हमारी ये ब्रेड टूटने ना पाए। अब इसके ऊपर हम एक पोटैटो बॉल रखेंगे और इसको हम बंद कर लेंगे। ब्रेड को हमने पानी से सोख करके रखा हुआ था तो ये आसानी से बंद हो जाएगी और हमारी बॉल अच्छे से तैयार हो जाएगी। तो अब इस बॉल को हम जो हमने बैटर बनाकर तैयार करके रखा हुआ था उसमें डीप करेंगे और फोर्क से इसको निकाल कर फिर इसको हम ब्रेड क्रम्ब से कोट करेंगे। तो इसको हम ब्रेड क्रम्ब से कोट कर लेते हैं।
ये ब्रेड क्रम्स मैंने जो ब्रेड के मैंने किनारे काट के रखे हुए थे उसी से बनाया है। तो ये इस तरह से मैंने ये एक बॉल तैयार कर ली है। इसी तरह से बची हुई बॉल्स हम सब तैयार करेंगे। तो ये देखिए सारी बॉल्स मैंने तैयार करके रख ली है। तब इनको हम फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए तेल हमारा मीडियम गर्म होना चाहिए और गैस की फ्लेम भी हम इन्हें को फ्राई करते वक्त मीडियम ही रखेंगे। और जब ये हल्के से नीचे से सिक जाएगी तो एक फोर्क से इस तरह से हल्के से थोड़ा सा हिला देंगे और इसी तरह से अलटते पलटते हुए इनको हम क्रिस्पी होने तक और ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। तो आप देख सकते हैं ये बॉल्स हमारी ब्राउन भी नज़र आ रही हैं और क्रिस्पी भी लग रही हैं। तो इनको हम तेल में से निकाल लेते हैं और जो बची हुई हमारी बॉल्स हैं इनको भी हम सेम इसी प्रोसेस से इनको फ्राई कर लेंगे। तो ये बॉल भी हमारी अच्छे से क्रिस्पी लग रही है और गोल्डन ब्राउन भी दिख रही है। तो बस इनको भी हम निकाल लेते हैं। तो ये हमारी एकदम क्रिस्पी और टेस्टी ब्रेड का स्नैक्स यानी कि पोटैटो बॉल्स बनकर तैयार हो चुकी है। बहुत ही क्रिस्पी बनती है और खाने में बहुत ही टेस्टी है। और बनाना आपने देखा कितना आसान है, हर कोई इसे बड़े आसानी से बना सकता है और ऊपर से ये बहुत ही क्रिस्पी रहती है। तो आप इसका साउंड भी सुन सकते हैं कितनी क्रिस्पी है, है ना, बिल्कुल एकदम क्रिस्पी। ऊपर से जितनी ये क्रिस्पी है अंदर से उतनी ही ये एकदम सॉफ्ट रहती है। देखिए आप इन्हें चटनी के साथ या टोमेटो केचप के साथ कैसे भी सर्व कर सकते हैं, बहुत टेस्टी लगती है। आप इन्हें एज ए पार्टी स्टार्टर भी सर्व कर सकते हैं। तो आप इन्हें घर पर एक बार ज़रूर ज़रूर ट्राई करके देखें और फिर कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। I hope कि रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। अगर रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो लेकर, तब तक के लिए take care and bye bye.